2021 के bengal elections को भारत के इतिहास में बड़े ही कठोर शब्दों के साथ याद किया जाएगा, क्योंकि पहले तो इस इलेक्शन की रैलियां भारत के लिए एक खतरे का कारण बनी और फिर इस इलेक्शन का जो रिज़ल्ट आया वो भारत के डेमोक्रेसी पर धब्बों के समान था। रिज़ल्ट के बाद post poll violence हुआ, खूब लोग मारे गए, चौदह लोग मारे गए पाँच मई तक, और बिल्कुल सही तरीके से इस वायलेंस को कंडेम किया गया। ये बात सही है कि bengal में पॉलिटिकल वायलेंस बहुत आम बात है, लेकिन इस वायलेंस को पॉलिटिकल बोलकर साइडलाइन कर देना या नॉर्मलाइज कर देना बिल्कुल वैसा ही है जैसा ये कहना कि एक सीरियल किलर तो मर्डर करता रहता है, क्या कर सकते हैं, वो तो नॉर्मल है, जो कि बिल्कुल सही नहीं है। हालांकि इस चुनाव में एक अजीब चीज़ भी हुई, एक बहुत अजीब चीज़ हुई। पाँच मई को Mamta Banerjee ने चीफ मिनिस्टर की शपथ ली, लेकिन वो Nandigram से खुद इलेक्शन हार गई। तो सवाल ये उठता है कि जब Mamta Banerjee खुद इलेक्शन हार गई तो वो मिनिस्टर बनी कैसे, और अगर वो मिनिस्टर नहीं बनी तो वो चीफ मिनिस्टर की शपथ कैसे ले सकती हैं। सवाल इस बात पे भी उठता है कि bengal में जो post poll violence हुआ, Mamta Banerjee के चीफ मिनिस्टर ओथ लेने से पहले bengal की पुलिस किसके अंडर रिपोर्ट कर रही थी, bengal में जो वायलेंस हुआ वो किसके जिम्मे, उसका जिम्मेदार कौन है, जिम्मेदार, जिम्मेदारी किसको लेनी चाहिए। अंत में सवाल उठता है President's Rule का, राष्ट्रपति, राष्ट्रपति शासन का, जिसकी मांग bengal में इलेक्शन के पहले से होती आ रही है। क्या है राष्ट्रपति शासन, कब लगाया जाता है, Article 356 क्या है, क्या bengal में ये लग सकता है, आदि आदि कई सवाल हैं। पर इन सवालों पर आने से पहले एक दफ़ा कंगना दीदी की बात हमें कर लेनी चाहिए। तो हमारे जो मोदी जी हैं वो 2002 के बाद से हमें निरंतर ये कह रहे हैं कि 2002 के राइट्स में उनका कोई हाथ नहीं था, गुजरात राइट्स में उनका कोई हाथ नहीं था। ये मोदी जी हमें विश्वास दिलाने की कोशिश 2002 से कर रहे हैं। पर इस post poll violence के बाद West Bengal की कंगना दीदी ने, हमारी कंगना रनावत ने एक ट्वीट डाल दिया जिसमें उन्होंने मोदी जी से रिक्वेस्ट की कि मोदी जी अपने 2002 के गुंडे वाले रूप को वापस दिखाएं, वापस लाएं। अब मोदी जी जो इतने सालों से प्रयास कर रहे हैं कि उनकी इमेज ठीक हो, उनकी इमेज एक ट्वीट के साथ ख़त्म हो गई। बेचारे मोदी जी हमारे। एडिटर म्यूज़िक। तो चलिए अब वीडियो पर वापस आते हैं और इस वीडियो में हम उन सारे सवालों का जवाब ढूंढते हैं जो मैंने अभी आपको बताए। मेरा नाम है ईशान फौजदार और आप देख रहे हैं द UPFRONT.
पहले सवाल पर आते हैं, Mamta Banerjee Nandigram हार कर भी सीएम कैसे बन गई? अब जिन लोगों को bengal इलेक्शन का रिजल्ट नहीं पता उन्हें मैं कुछ चंद पंक्तियों में इलेक्शन इलेक्शन का रिजल्ट समझा देता हूँ। bengal में टोटल 294 सीट्स यानी कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं। इसमें से टीएमसी यानी Mamta Banerjee की पार्टी तृणमूल Congress 2013 सीटें जीती इस बार, BJP 77 सीटें जीती, बची चार सीटें। इन चार सीटों में से दो सीटें रेस्पेक्टिवली सेक्युलर पार्टी और एक इंडिपेंडेंट कैंडिडेट ने जीत ली और दो सीटों पर इलेक्शन नहीं हो पाया क्योंकि उन सीटों पर जो कैंडिडेट्स खड़े थे उनकी मौत हो गई। एक क्लियर मेजॉरिटी से टीएमसी West bengal का इलेक्शन जीत गई, लेकिन एक ट्विस्ट के साथ। टीएमसी की chief ministerial candidate Mamta Banerjee, जो कि नंदीग्राम से, नंदीग्राम कॉन्स्टिट्यूएंसी से इलेक्शन लड़ रही थी, वो BJP के सुवेंदु अधिकारी से इलेक्शन हार गई, नंदीग्राम हार गई। अब सवाल ये है कि जब Mamta Banerjee इलेक्शन जीती ही नहीं तो मिनिस्टर कैसे बनी, और अगर मिनिस्टर ही नहीं बनी तो चीफ मिनिस्टर कैसे बनी? इसका हमें अपने संविधान के आर्टिकल 164 क्लॉज 4 में मिलता है। इस क्लॉज में ये लिखा है कि एक मिनिस्टर अगर छः महीने तक कॉन्जिक्यूटिवली लेजिस्लेचर का पार्ट नहीं है तब वो अपनी मिनिस्टर की कुर्सी गंवा देगा। He will he और she will cease to be a minister. अब इसे ऐसे समझिए, Mamta Banerjee पहले से मिनिस्टर थी और वो तब तक मिनिस्टर थी जब तक वो ये इलेक्शन नहीं हारी। वो डेट है 2 मई 2021। तो दो, दो मई 2021 के बाद से छः महीने तक Mamta Banerjee एक मिनिस्टर हैं, लेकिन वो लेजिस्लेटिव असेंबली यानी bengal विधानसभा का पार्ट नहीं है। और हमारा संविधान कहता है कि छः महीने कॉन्जिक्यूटिवली जब कोई मिनिस्टर लेजिस्लेचर का पार्ट नहीं होता है उसके बाद ही वो मिनिस्टर बनना सीज करता है, उसके बाद ही उसकी मिनिस्टर की कुर्सी जाती है। इसीलिए 2 मई से लेकर छः महीने तक Mamta Banerjee मिनिस्टर बनी बनी रहेंगी और क्योंकि Mamta Banerjee मिनिस्टर हैं इसीलिए वो सीएम की शपथ ले पाई 5 मई को। और ये मेरी इंटरप्रिटेशन नहीं है, सुप्रीम कोर्ट ने हरशरण वर्मा वर्सेस त्रिभुवन नारायण सिंह के जजमेंट में बिल्कुल यही इंटरप्रिटेशन दिया था। और आपको ये जानकर भी हैरानी होगी कि हमारे जो पूर्व प्रधानमंत्री थे एच डी देवगौड़ा, वो भी इलेक्टेड नहीं थे, वो इलेक्ट होके नहीं आए थे। और उन, उनका केस जब सुप्रीम कोर्ट में गया तब भी सुप्रीम कोर्ट ने बिल्कुल सेम इंटरप्रिटेशन किया, बस आर्टिकल डिफरेंट था, आर्टिकल 75(2 था, क्योंकि वो central government, central legislative assembly का, लोकसभा का आर्टिकल है और आर्टिकल 164 जो है वो स्टेट असेंबली का आर्टिकल है। अब मैंने आपको बताया कि bengal में दो सीटों पर चुनाव नहीं हो पाए क्योंकि उन सीटों पर जो कैंडिडेट थी उनकी मौत हो गई। Mamta Banerjee को अगर चीफ मिनिस्टर बने रहना है तो अगले छः महीने के अंदर इन दो में से एक सीटों पर लड़कर जीत कर इलेक्ट होना होगा।
तभी वो चीफ मिनिस्टर बन, बनी रह पाएंगी। अगर वो इलेक्ट नहीं हो पाती इन दो कैंडिडेट, इन दो सीटों में से, तो उन्हें रिज़ाइन करना पड़ेगा। ये जो दो सीटों पर इलेक्शन होगी इसे बाई, बाईपोल्स भी कहा जाता है। बाईपोल्स का मतलब होता है वो इलेक्शन जो मेन इलेक्शन के बाद हो, जब कोई सीटें बच जाए, जब कोई सीटें खाली बच जाए तो उन्हें भरने के लिए उन्हें बाईपोल कहा जाता है। और अगर Mamta Banerjee ये करती है तो ये पहली बार नहीं कर रही है। योगी आदित्यनाथ जो है 2017 में इलेक्ट नहीं हुए थे, लेकिन इसी, इसी प्रोसेस से वो चीफ मिनिस्टर बने रहे। उद्धव ठाकरे, नीतीश कुमार, सब की यही कहानी है। तो ये कोई नई बात नहीं है, ये आम तौर पर होता है। अब दूसरे सवाल पर आते हैं। West bengal में जो पॉलिटिकल वायलेंस हुई, जो post poll violence हुई, जो दंगे हुए, उसकी जिम्मेदारी किसके कंधों पर आती है? Mamta Banerjee के चीफ मिनिस्टरल ओथ लेने से पहले West bengal की पुलिस किसको रिपोर्ट कर रही थी? इसका जवाब इतना सीधा नहीं है, हम डेट वाइज चलते हैं, समझने में आसानी होगी। दो मई को, दो मई को West bengal के election results अनाउंस हुए और दो मई को ही वायलेंस शुरू हो गया। दो मई को ही BJP के ऑफिसेज जलाए गए, खूब दंगे हुए, सारा का सारा दो मई को शुरू हो गया था। अब जो इलेक्शन कमीशन है उसने मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट तीन मई को लिफ्ट किया West bengal से। प्रोटोकॉल के अनुसार जब तक एक राज्य मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट के अंडर रहता है, मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट जब तक उस पर इम्पोज रहता है, उस राज्य का पूरा सुपरविजन इलेक्शन कमीशन के हाथों में रहता है। और इसी पावर, इसी सुपरविजन का इस्तेमाल करते हुए इलेक्शन कमीशन ने नौ मार्च को West bengal के पुलिस चीफ का रिमूवल ऑर्डर किया था और तीन सीनियर पुलिस ऑफिसर्स को रिप्लेस भी किया था। हमारे जो former chief election commissioner S Y Qureshi है, उन्होंने the Quint से कहा कि जिस दिन इलेक्शन कमीशन elections के स्केड्यूल रिलीज़ करता है उस दिन से वो राज्य मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट के अंडर आ जाती है और उस दिन से राज्य के सारे पुलिस ऑफिसर्स डीजीपी से लेकर एक कांस्टेबल तक इलेक्शन कमीशन को रिपोर्ट करते हैं। इसका मतलब ये है कि दो और तीन तारीख, ये दो दिन जो दंगे हुए, उन दंगों की जिम्मेदारी सीधे-सीधे इलेक्शन कमीशन के कंधों पर आती है। तो इसका मतलब ये है कि Mamta Banerjee बिल्कुल इनोसेंट है? बिल्कुल नहीं, Mamta Banerjee इनोसेंट नहीं है। तीन तारीख के बाद से West bengal में जितने भी दंगे हुए, जितने भी दंगे जारी रहे, वो Mamta Banerjee और Mamta Banerjee की पार्टी टीएमसी के कंधों पर आते हैं। और ये मैं नहीं कह रहा, ये सुभाष कश्यप कह रहे हैं, जो कि जाने माने कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट हैं। Model code of conduct lift होने के बाद से चीफ मिनिस्टरल ओथ टेकिंग के सेरेमनी तक का जो समय होता है, उस समय राज्य की जो बागडोर होती है, राज्य में शांति बनाए रखने की जो जिम्मेदारी होती है, वो इनकम्बेंट गवर्नमेंट, केयरटेकर गवर्नमेंट या उस सरकार की होती है जो उस राज्य में पहले से पावर में थी।
West Bengal में Mamta Banerjee की टीएमसी पहले से पावर में थी, इसलिए Mamta Banerjee की रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि वो राज्य में शांति बनाए रखे, राज्य में दंगों को रोके, पर Mamta Banerjee ये करने में बिल्कुल असफल रही। इसीलिए Mamta Banerjee को इनोसेंट नहीं कहा जा सकता, टीएमसी को इनोसेंट नहीं कहा जा सकता। West Bengal के violence को कम्युनल कहना भी गलत है, कम्युनल पेंट करना भी गलत है, और West Bengal के violence को पॉलिटिकल कहकर नॉर्मलाइज कर देना भी गलत है। जान जाने के बाद जान जाने का कारण जान वापस नहीं ला सकती। Violence of any kind and of any form is condemnable, and in this case, after the 3rd of May, the all the violence and all the deaths which happened fall directly on the shoulders of Mamta Banerjee and the Trinamool Congress. Finally हम आते हैं President's Rule या राष्ट्रपति शासन के मुद्दे पे। अब इस post poll violence की को देखते हुए सुप्रीम कोर्ट में एक पिटीशन डाली गई, एक याचिका डाली गई सुप्रीम कोर्ट को ये कहते हुए कि West Bengal में President's Rule लागू कर देना चाहिए, राष्ट्रपति शासन लागू कर देना चाहिए। क्या होता है President's Rule? हमारे संविधान में कुछ इमरजेंसी प्रोविजंस शामिल किए गए हैं भाग 18 में। भाग 18 का नाम ही है इमरजेंसी प्रोविजंस, और इन्हीं इमरजेंसी प्रोविजंस में एक आता है Article 352, जिसका इस्तेमाल करते हुए इंदिरा गांधी ने पूरे देश पर नेशनल इमरजेंसी इम्पोज किया था। इन्हीं इमरजेंसी प्रोविजंस में एक आता है Article 356, जो कि हमारे प्रेसिडेंट को ये पावर देता है, जिसका इस्तेमाल करते हुए हमारे प्रेसिडेंट एक स्टेट का, एक राज्य का पूरा कंट्रोल अपने हाथों में ले सकते हैं। अब Article 356 के अनुसार when the government of a state cannot be carried on in accordance to the provision of the constitution, माने जब किसी राज्य में ऐसी किसी कोई सिचुएशन बनती है या ऐसा कोई संकट आता है जब राज्य सरकार हमारे भारत के संविधान के अकॉर्डिंग काम नहीं कर पाती, तब हमारे प्रेसिडेंट के पास ये पावर होता है कि वो राज्य सरकार को निष्कासित करे और उस राज्य का पूरा कंट्रोल, पूरा बागडोर अपने हाथों में ले ले। तब हम कहते हैं कि राज्य President's Rule में चला गया है, राज्य राष्ट्रपति शासन के अंडर है। अब गवर्नर प्रेसिडेंट को एक रिपोर्ट दे सकता है राष्ट्रपति शासन लगाने के लिए, या प्रेसिडेंट खुद भी इन्वेस्टिगेट करके डिसीजन ले सकते हैं। सवाल ये है कि क्या bengal में post poll violence को देखते हुए राष्ट्रपति शासन लगाया जा सकता है? मेरे हिसाब से नहीं, और मेरे पास इसके तीन आर्ग्यूमेंट हैं। पहला, प्रेसिडेंट को एक क्लियर रिपोर्ट चाहिए जिससे वो सेटिस्फाइड हो सके कि राज्य में कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी का पूरी तरह ब्रेकडाउन हो चुका है।
अब bengal में जो violence हुआ उसके पहले दो दिन की जिम्मेदारी इलेक्शन कमीशन की थी, उसके बाद की जिम्मेदारी Mamta Banerjee के इनकम्बेंट गवर्नमेंट की थी। देयरफॉर जब इस violence की पूरी जिम्मेदारी स्टेट गवर्नमेंट की थी ही नहीं, तो पूरा ब्लेम स्टेट गवर्नमेंट पर डालकर उसे डिसमिस नहीं किया जाना चाहिए, ये अनफेयर होगा। दूसरा पॉइंट, प्रेसिडेंट को एक क्लियर रिपोर्ट चाहिए जिसके बेसिस पे वो अपना मन बना सके। अब West Bengal की कोई क्लियर रिपोर्ट नहीं मिल रही क्योंकि इंटरनेट पूरा का पूरा फेक न्यूज़ से भर गया है। कोई इस violence को कम्युनल बनाना चाहता है, कोई bengal, कोई बांग्लादेश और ब्राज़ील की फुटेजेस निकाल कर कह रहा है कि वो West Bengal की है। इसीलिए West Bengal की एक क्लियर रिपोर्ट नहीं मिल रही, तो हमारे जो प्रधान, हमारे जो राष्ट्रपति हैं, हमारे जो प्रेसिडेंट है, वो अपना मन बनाए भी तो बनाए किस बेसिस पे। थर्ड पॉइंट, West Bengal सरकार, टीएमसी Mamta Banerjee की सरकार का ये कहना है कि वो सक्सेसफुली इस violence को रोकने में कामयाब हो चुकी है और 9 मई के बाद से कोई violence नहीं हुई। West Bengal के हाई कोर्ट ने कहा, and I quote, both the TMC and the BJP are responsible for the violence. Who is more responsible will be ascertained later, but the state government's intervention in curbing the violence is commendable. अब अगर राज्य सरकार सक्सेसफुली violence, violence को रोक ही चुकी है तो कोई नेक्सस नहीं बनता राज्य में President's Rule या President's Rule लगाने का। साथ ही Article 356 का इस्तेमाल बहुत ही केयरफुली करना होता है, क्योंकि एस आर बोम्मई केस में सुप्रीम कोर्ट ने Article 356 पर कुछ रेस्ट्रिक्शन लगाए थे और ये कहा था कि Article 356 का यूज़ स्पेयरिंगली करना चाहिए, एज अ एक्सेप्शन करना चाहिए, एज अ रूल नहीं करना चाहिए। साथ ही साथ Article 356 पे कई कमिटीज़ भी बैठी, जैसे कि राजमन्नार कमेटी, और Article 356 की बात एक बहुत ही बड़ी बात है, एक पूरा video बन सकता है इस पे। तो अगर आप चाहते हैं कि मैं Article 356 पे एक पूरा video बनाऊं तो प्लीज़ हमें कमेंट्स में ये लिख के बताइए, या हमें हमारे सोशल मीडिया हैंडल से आप रीच आउट भी कर सकते हैं। तो ये थे सारे bengal election से रिलेटेड जवाब। आशा है कि आपको ये video पसंद आई होगी। अगर आपको ये video पसंद आई तो प्लीज़ इसे लाइक करें, हमारी अन्य वीडियोस को देखें और उन्हें लाइक करें, उन्हें शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, उस बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिले हम जब भी कोई नया video निकालें। धन्यवाद दोस्तों।